नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ है कि कुछ दिनों से आपके घर में सब कुछ गलत हो रहा है? जो काम कर रहे हैं उसमें सफलता नहीं मिल रही है। जो भी हो रहा है वो आपकी इच्छा के अनुसार नहीं हो रहा है। आपको अपने ही घर में घुटन सी होने लगी है और मन करता है सब कुछ छोड़कर कहीं दूर चले जाएं। हर तरफ बस नकारात्मक वातावरण बना हुआ है। कुछ भी काम करने का मन नहीं करता और मन में बड़े बुरे ख्याल आते रहते हैं। टेंशन तो मानो हमारा साथी बन गया हो। कभी परिवार की चिंता और कभी व्यवसाय की, और हर प्रकार का प्रयास करके भी आप परिवार की ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं। समय निकालकर कुछ अच्छा काम करना चाहते हैं, लेकिन समस्याएं आपका पीछा नहीं छोड़ रही है। एक समस्या खत्म तो दूसरी शुरू हो जाती है। लेकिन दोस्तों, आप इन सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए आपको पूजा पाठ, यज्ञ हवन आदि प्रकार के कार्य भी नहीं करने हैं। बस आपको रोज सुबह उठने के बाद बोलने हैं ये तीन शब्द। ये शब्द स्वयं mahadev ने माता पार्वती को बताए हैं। यदि रोज सुबह उठने के बाद आप केवल ये तीन शब्द बोलते हैं तो आपका जीवन सकारात्मकता से भर जाएगा। जीवन में जो भी परेशानी चल रही है उससे आपको मुक्ति मिलेगी। आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है। बस सुबह उठने के बाद मन में mahadev का ध्यान करते हुए ये तीन शब्द बोलने हैं। एक बार माता पार्वती ने भगवान शिव शंकर से पूछा था कि यदि कोई मनुष्य पूजा पाठ, यज्ञ, अभिषेक आदि कार्य करने में असमर्थ हो तो वह किस प्रकार से आपको प्रसन्न कर सकता है। तब भगवान शिव ने इस छोटे से मंत्र के बारे में बताया था जो बहुत ही आसान है। इसका उच्चारण करने मात्र से mahadev उस मनुष्य के समस्त दुखों का नाश कर देते हैं, उसे मुश्किलों से लड़ने की शक्ति प्रदान करते हैं। बस भक्तिपूर्ण भाव से ये शब्द बोले और भगवान शंकर आपकी इच्छा पूरी कर देंगे। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इन शब्दों के बोलने से बिना पूजा पाठ किए भी आप फल पा सकते हैं। भोलेनाथ और माँ गौरी हमेशा अपने भक्तों पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखते हैं और उनको जीवन की हर खुशी देते हैं। अगर आप इनको प्रसन्न कर लेते हैं तो फिर आपको किसी भी प्रकार के पूजा पाठ की जरूरत नहीं है। आप महिला है या पुरुष या कोई विद्यार्थी, इन चमत्कारी शब्दों का जाप करके आप लाभ पा सकते हैं।
इन शब्दों के जाप से आप मानसिक रूप से मजबूत और तीक्ष्ण हो जाएंगे। विद्यार्थी जो इन शब्दों का जाप करेंगे उनका परीक्षा में परिणाम बहुत अच्छा आएगा और वो जीवन की ऊंचाइयों को छू लेंगे। महिलाएं अगर सुबह उठते ही इन चमत्कारी शब्दों का जाप करेंगी तो उनका जीवन खुशियों से भरा रहेगा। सुबह सिर्फ ये शब्द बोले और इनका चमत्कार स्वयं महसूस करे। आप जानते हैं कि अगर mahadev को प्रसन्न करना है तो आपको साफ सफाई का खास ख्याल रखना होगा। सुबह जल्दी उठकर आपको स्नान करना है और साफ धुले हुए वस्त्र पहनकर ये चमत्कारी शब्द बोलने हैं। ये जो शब्द हम आपको बोलने वाले हैं वो मात्र 3 शब्द हैं, लेकिन इनका प्रभाव अकल्पनीय है। अगर नवविवाहित महिला इन शब्दों को सुबह मन से और पूर्ण स्वच्छता को अपनाकर बोले तो वो बड़ी ही भाग्यशाली बन जाती है। उनको उत्तम संतान की प्राप्ति होती है और उसका वैवाहिक जीवन खुशहाल होता है। इन शब्दों के शुभ लाभ से आप प्रगति ही प्रगति करेंगे। अगर आप इनका रोज नियमित रूप से सुबह सही तरीके से जाप करेंगे तो आप दीर्घायु हो जाएंगे और आपका अच्छा स्वास्थ्य बना रहेगा। अगर व्यापार में घाटा हो रहा है तो व्यक्ति को नित्य इस मंत्र का जाप सुबह करना है, उसके व्यापार में 1000 गुना वृद्धि होती है। अगर आप में से कोई भी अपनी इच्छाएं पूरी करना चाहते हैं तो सुबह सवेरे इस उपाय को जरूर अपनाएं। आप पर परम दयालु भोलेशंकर की कृपा जरूर होगी। जिसे भोलेनाथ का आशीर्वाद मिल गया, मानो उसने जीवन में सब कुछ पा लिया और उसका जीवन धन्य हो गया। दोस्तों, बड़े बुजुर्ग कहते हैं, रोज सुबह उठकर सबसे पहला काम अपने इष्ट देव का ध्यान करना चाहिए। अगर आपकी सुबह की शुरुआत पूजा और ध्यान से होगी तो आपका पूरा दिन अच्छा जाएगा और आपको बहुत लाभ भी होगा। आपके सारे बिगड़े काम बनने लगेंगे। अब आपको बताने वाले हैं उन चमत्कारी शब्दों के बारे में। इन शब्दों का आपको सही से उच्चारण करना है जो बड़े-बड़े चमत्कार कर सकता है। ओम जूम सहा। सबसे पहले ओम, उसके बाद जूम और फिर सहा। ओम जूम सहा। इस प्रकार से इस मंत्र का जाप करें। शिव पुराण में इसे लघु महामृत्युंजय मंत्र के नाम से जाना जाता है। मंत्र यह बहुत छोटा है, लेकिन इसके लाभ बहुत बड़े हैं। ये छोटा सा मंत्र आपके भाग्य को परिवर्तित करने की क्षमता रखता है। पर्वतों के समान पापों का नाश करने वाला यह मंत्र अकाल मृत्यु को टालने में समर्थ है। अगर आप यात्रा पर निकले हैं तब भी इस मंत्र का जाप करते हैं, आपके साथ कभी कोई दुर्घटना नहीं होगी।
अगर आप परीक्षा देने जा रहे हैं तो इस मंत्र का जाप अवश्य करें। अगर आप नौकरी की तलाश में हैं तब भी इस मंत्र का जाप करें। चाहे विवाह की समस्या हो अथवा कोई रोग से पीड़ित हो, उसे इस मंत्र का जाप अवश्य करना चाहिए। यह छोटा सा मंत्र सभी दुखों को समाप्त कर देता है। इसके अलावा दोस्तों, आप सुबह जागने के बाद इस एक मंत्र का जाप भी अवश्य करें। इस मंत्र के जाप से आपको मां लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। विद्या की देवी सरस्वती आपको हर कार्य में सफलता दिलाती है और भगवान shri krishna आपको हर प्रकार के दुख से लड़ने की शक्ति प्रदान करते हैं। इसके लिए आप सुबह उठते ही अपने हथेली के दर्शन करें और इस मंत्र का उच्चारण करें। कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मध्ये सरस्वती, कर मुले तु गोविंद प्रभाते कर दर्शनम। इस मंत्र का अर्थ है कि हमारे हाथ के अग्रभाग में मां लक्ष्मी का वास होता है, मध्य में मां सरस्वती का निवास होता है और मूल भाग में श्री गोविंद जी का वास होता है। इन मंत्रों का जाप करके अपने दिन की शुरुआत करें और अपना जीवन भाग्यशाली बनाएं। दोस्तों, ये दोनों ही मंत्र प्रभावशाली है और कई ऋषि मुनियों ने इस मंत्र के उच्चारण की सलाह दी है। यह मंत्र आपके जीवन को सफल बना सकते हैं। अगर आपको नित्य यह दो मंत्र बोलने की आदत लग जाए तो आपके जीवन में कभी संकट और दुख नहीं आएंगे। घर में कभी अकाल मृत्यु नहीं होगी। जो स्त्री नित्य इस मंत्र का जाप करती है वह अपने परिवार के ऊपर एक प्रकार का सुरक्षा कवच बना देती है और उसके घर में रहने वाले सभी की भगवान रक्षा करते हैं। उस स्त्री के संतानों को कभी अपयश का मुंह देखना नहीं पड़ता है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में हर हर mahadev और जय shri krishna अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को अपने परिवार के साथ शेयर करना न भूलें। आप सभी का धन्यवाद।